ईस लिए इस शिवानन जूला के नाम से भी जाना जाता है शिवानन डाश्रों के सामने एक चूलेन मापुल बना हुआ है जिसे राम छूले का नाम से जाना जाता है राम छूला लक्ष्मन छूला के निस्दीक से थैं स्वर्ण काश्रम क्षेक्र में जाने हैं तो राम छूला गंगा के उस पार से इस पार ले जाने का रास्ता है राम छूला भार पीछे ज़ता है दुपहिया वाहन इसके उपर से अक्सर निकलते देखे जा सकते हैं रामशूले पुल पर जब लोग चलते हैं तो यह जूता हुआ प्रदीध होता है जिछ गोले खाते हुए रामशूले के उपर से नीचे बहर रही गंगा का बेहगत दिरुश्य का आनक दिया जा सकता है तक्षमन जूला विवरंड लक्षमन जूला उतरांचल के पर्यटन स्थालों में से एक है थिशिकेश से पांच किलोमेटर आगे एक जूला है इस छुले को लक्षमर्ण छुले का नाम से जाना जाता है। इस छुले को लक्षमर्ण छुले का नाम से जाना जाता है। इक किनारे को दूसरे किनारे से जोड़ता लक्षमर्ण छुला रिशिकीश की खास पहचान है। पूर्व में यह जुला। लक्षमाना जी द्वारा निर्मित्था कालांतर में अर्थाक साथ नाइंटीन थर्टीनाइन। मैं इसे नया स्वरूप दिया गया। 450 फीट लंबे लक्षमर्ण छुले के समीपी लक्षमर्ण और रगुनाथ मंदिर हैं। लक्षमर्ण छुले पर खड़े होकर आसपास के खुबसूरत नजारों का आनंद लिया जा सकता है। कहा जाता है कि गंगा नदी को पार परने के लिए लक्षमर्ण ने स्थान पर जुट का जूला बनवाया था। लक्षमर्ण छुले पर जब लोग चलते हैं तो यह जूता हुआ प्रतीत होता है। ेरों कि हुआ सれता है कि लिएandid लिस व quand प्री टूलरों इने शड़ कोुआ थाैं तो यह जगता हैं चुलता है। ग्वर्णमर्डर्ण 10 तो कि मह कुआ ख dates रहता है। और ट cabbage एंगा रहता है।